नमस्कार मित्रों, मैं ममता बाजपेयी भोपाल से मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। आज बात कर लेते हैं इस खूबसूरत वाइन के बारे में, जो पर्पल कलर की पत्ते जिसके होते हैं। चूँकि पर्पल का कंट्रास्ट ग्रीन होता है तो मैं इसे अक्सर ग्रीन के साथ लगाती हूँ। और जब आपकी बगिया में धूप ना आती हो तो छाया में चलने वाला, सेमी शेडेड एरिया में चलने वाला, बालकनी को या घर को, गार्डन को रंग देने वाला बहुत अच्छा क्रीपर है। ये क्लाइंबर की तरह भी चढ़ जाता है। अगर आपका घर इस दिशा में है कि धूप नहीं आती तो आप ज़मीन में भी क्यारी में लगा दें और इसको दीवार पर चढ़ा दें तो ये दीवार को पकड़ के आपकी पूरी दीवार को कवर कर सकता है। अच्छे फॉलिएज कवरेज के लिए इसे लगाते हैं या आपको, आपके जो, आपका जो फ्रंट यार्ड है उसमें आपको मिट्टी को कवर करना है क्यारी को, तो आप एक टीला बनाएं या लैंडस्केप बनाएं, उसके चारों तरफ ये लगा दें, ये तो ये पूरी कवर कर लेगी और मिट्टी में जड़ें फैला लेगी। देखिए पर्पल और वाइट दो कलर में आती है, मैं दोनों बताऊंगी। और इसका नाम है sweet potato wine. इसका जो नीचे कंद बनता है वो पोटैटो की तरह, सॉरी शकरकंद की तरह रेड कलर का बनता है, लेकिन लेकिन ये खाने वाला शकरकंद नहीं होता। और एक समय था जब मेरे पास ये ग्रीन कलर की बहुत ज़्यादा मात्रा में थी, तो मेरी जो बालकनी थी उसमें मैंने कई ट्रे में ये एक ही ग्रीन लगाकर और रख दी थी, तो एक कर्टन जैसा बन गया था। मिट्टी की बात करूं तो अच्छी खाद युक्त वेल ड्रेन मिट्टी चाहिए। एक बार एक कमेंट आया था कि आप हर उसके लिए वेल ड्रेन मिट्टी बताती हैं, तो हाँ मिट्टी तो वेल ड्रेन चाहिए ही। और आपके पास की अगर ब्लैक चिकनी वाली मिट्टी है तो आपको उसमें कुछ ना कुछ मिला रहा मिलाना ही पड़ेगा और उसमें रेत ना मिलाएं। काली मिट्टी में रेत मिलाने से वो हार्ड पत्थर सी हो जाती है। इसकी ये एक और वैरायटी है, ये भी पर्पल है लेकिन इसके पत्ते का आकार अलग है। और ये हैंगिंग प्लांटर्स में दोनों ही, ग्रीन वाली भी और ये कटे पत्ते वाली भी और पहले जो दिखाई वो भी, अगर आप हैंगिंग प्लांटर्स में लगाते हैं तो ये हैंग करती हुई बहुत अच्छी लगती हैं। तो ये इसी तरह की ट्रे में मैंने बालकनी में लगाई थी और वे बाहर की तरफ हैंग कर गई, जैसे मनी प्लांट हैंग करती है ठीक उसी तरह। तो ये एक एज ए पेरेनियल प्लांट है, ये मरता नहीं है। गर्मी बहुत तेज़ गर्मी नहीं चाहिए, मिट्टी इसको अच्छी वेल ड्रेन चाहिए, खाद वाली चाहिए। और धूप और किस जगह पर रखें इसकी बात है तो सर्दियों की धूप में तो ये बहुत अच्छी चलती है, लेकिन गर्मियों की धूप में नहीं चलती। तो जहाँ मेरे यहाँ पेड़ लगे हैं आगे तो छन कर धूप आती है, ऐसी जगह रखें या ग्रीन नेट लगा देंगे तो ये बहुत अच्छी चलेंगी। इनको बुशी करने के लिए इनकी पिंचिंग करते रहें, इन्हें पिंचिंग बहुत ही पसंद है और जितनी लंबी होती जाएंगी उतनी लगी लगी होती जाएंगी, पीछे के पत्ते पूरे झड़ जाएंगे, सिर्फ आगे की डाल पर पत्ते रह जाएंगे। तो इसीलिए आप इसको बहुत लंबी ना होने दें, या बहुत लंबी हो गई तो उस डाल को काट दें और कई टुकड़ों में करके उसे जगह जगह गड़ा दें। ये कलम से बहुत आसानी से प्रोपोगेट हो जाती है और जहाँ से आपने कट किया है वहाँ से बहुत हेल्दी बंच में पत्तियाँ निकलेंगी और आपका पौधा नया बना रहेगा। आप जो ये देख रहे हैं ये मैंने अभी कटिंग से ही डेवलप की है। ये हो गया, मुझे महीना भर हो गया, महीने भर में इतनी डेवलप हो गई। ये देखिए अभी आप सेकंड फ्लोर की बालकनी देख रहे थे और अब ये हम फिर छत पर आ गए। देखिए इसमें ये अलग टहनी लंबी हो गई है तो ये नीचे जाके देखिए इसके पत्ते झड़ गए। तो मैंने देखो कटी हुई भी आपको दिख रही है। मैं जैसे ही काटोगे इसमें नए अंकुर आएंगे। सो आप खुद देख के समझ जाएंगे। जैसे ये देखिए इसे मैं यहाँ से काट दूंगी, वैसे भी रूखी बेजान है, इसके सिर्फ आखिरी सिरे पर नोक पर ही पत्ते हैं, तो बस यहाँ से काटो और सिंपल मिट्टी में लगा दो। मैं अलग पैकेट में लगाती हूँ ताकि अलग से सेवा कर सकूँ। ये देखिए मैंने ये इसमें लगाई थी। सो बहुत आसान प्रोपोगेशन है और ऐसा कोई खाद वाद नहीं डालते। आपके पास है तो डाल दो, हेल्दी रहेगी, लेकिन मिट्टी तो अच्छी चाहिए। और साल भर होने के बाद इसको रिपॉटिंग करना पड़ता है, अन्यथा वो नीचे जड़ें ही जड़ें हो जाती हैं, फिर ये उतनी हेल्दी नहीं। तो गार्डन में हमेशा के लिए कलर चाहिए तो ये ग्रीन और पर्पल मिलाकर आप हैंगिंग बास्केट में भी लगाएं या आप अपनी जहाँ भी आपके घर में आपको डेकोरेट करना है, घर के अंदर ये बिल्कुल नहीं रहती, उसे वहाँ रखने की कोशिश ना करें। और उम्मीद है आप लोग में से बहुत लोगों को इसके बारे में पता भी होगा और लगी भी होगी। तो घर के अंदर या बालकनी में सजाने के लिए ये सबसे अच्छा पौधा है। तो अभी तक नहीं लगाई है तो अब लगा लीजिए और कैसी लगी जानकारी ये भी कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर किसी नए विषय के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।